आज के वक्त की एक नई खोज लेकर आपके बीच आए हैं कुमार मनोज। नमस्कार दोस्तों। मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री, धरती पुत्र, नेताजी, पूर्व रक्षा मंत्री, न जाने किन किन संबोधनों से नवाजे जाने वाले mulayam singh yadav जी पंचतत्व में विलीन हो गए और छोड़ गए अपने पीछे एक लंबी राजनीतिक विरासत और बहुत सारी यादों का एक बड़ा सा गलियारा। उन गलियारों में झांकने की कोशिश करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर mulayam singh की जिंदगी कैसी थी। हम सब तमाम सारे टीवी चैनलों पर, तमाम सारी डिबेट्स में बहुत सारे पत्रकारों के द्वारा उन्होंने mulayam singh की राजनीतिक सफर, उनके पहलवानी का दौर, उनका जो अध्यापक का जीवन था, उन सब के बारे में जाना। लेकिन बहुत कम लोग होंगे जो ये जानते होंगे कि mulayam singh yadav की पहली ससुराल कहाँ थी। आज हम आपको वहां लेकर चलते हैं। इटावा मुख्यालय से लगभग 18 किलोमीटर की दूरी पर एक गांव बसता है जिसका नाम होता है रैपुरा। उसके इस तरफ चौबिया है और एक तरफ चौपला है। चौबिया और चौपला के बीच में एक गांव है जिसका नाम है रैपुरा, जिसे आजकल रैपुरा चौराहे के नाम से भी जानते हैं। जी हां, यही वो गांव है जिसमें mulayam singh yadav की थी पहली ससुराल, यानी बारात लेकर mulayam singh बैलगाड़ी पर, भैंसा गाड़ी पर इसी गांव में गए थे। मात्र 17-18 वर्ष की उम्र थी उस समय mulayam singh yadav जी की, जब उनकी शादी की बात चली और देखते ही देखते कम समय में ही रिश्ता पक्का हो गया। घर की आर्थिक स्थिति बहुत खराब थी तो अच्छे घरों से शादियां भी नहीं आती थी। इधर रैपुरा गांव में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था सुघर सिंह। जी हां, ये भी एक संयोग ही है कि mulayam singh yadav जी के पिताजी का नाम भी सुघर सिंह है और उनके ससुर का नाम भी सुघर सिंह था। सुघर सिंह के तीन बच्चे थे, जिसमें महाराज सिंह बड़े, मालती देवी और लाखन सिंह। लाखन सिंह पुलिस की नौकरी में लग गए और महाराज सिंह अपनी खेतीबाड़ी का काम करते हैं। आज भी अगर आप उनकी ससुराल में जाकर देखेंगे तो उनका रहन सहन जीवन एकदम से बहुत सामान्य है। उनकी जिंदगी देखकर आपको यह पता चलता होगा कि mulayam singh yadav जी का शुरुआती दौर कैसा था। उनके गांव में चलते हैं और उन्हीं के जो बड़े साले हैं महाराज सिंह यादव, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि कैसे mulayam singh yadav की बारात गई थी, क्या-क्या उस दौरान हुआ था। आइए आपको लेके चलते हैं महाराज सिंह यादव जी के पास और सुनते हैं वो पूरी यादों का एक पिटारा, पूरी यादों की कहानी जो mulayam singh के इर्द गिर्द घूमती है।
मन अपने बहनोई यानी कि mulayam singh के बारे में आप कुछ बताएंगे? जब उनकी शादी हुई थी किस तरीके से आपके यहाँ रिश्ता हुआ, उस टाइम mulayam singh जी क्या करते थे और इतने असीम प्रदेश सर्वोच्चतम पद यानी कि मुख्यमंत्री बन गए, तो ये उनके कुछ स्ट्रगल के बारे में बताइएगा हमको।
तब जिनकी उम्र है जे दस बारह साल तेरह के हुए, छोटे पे पहले शादी हो जाती थी, जे आठवें में पढ़ते थे।
mulayam singh जी।
हाँ, तब हमारे यहाँ से शादी हुई थी ना कि चाचा ने खूब मांग के शादी करी थी कि रे अपना शादी।
हम्म, हम्म।
हम्म।
और फिर ये जी बराबर जब से हमारे यहाँ शादी हुई तब से जी तब इनके यहाँ कुछ नहीं है तो तब से जी बराबर उठा चले।
किस सन में शादी हुई होगी उनकी?
अट्ठावन शायद है तीन चौवन।
उन्नीस सौ चौवन लगभग या अट्ठावन।
हाँ हम्म हम्म।
हम्म, फिर?
फिर ये जी बड़ा फिर ये सड़सठ में ने चुनाव लड़ो पहलो। पहले पढ़ रहे पढ़े के बाद ये मास्टर बने और फिर फिर ये चुनाव सड़सठ में लड़ो तो ये जीत गए विधायक बन गए।
हम्म।
हम्म।
तो अभी आपके संबंध कैसे हैं उनसे?
मेरे संबंध बढ़िया है।
यहाँ पर आते हैं अखिलेश?
हाँ हाँ।
अच्छा अच्छा।
फूफा थे मुचारा गांव है वहीं सैफई के पास, तो उनने संबंध कराओ तो।
जी। अच्छा अच्छा।
हम्म।
किस तरीके से कैसे वार्ता हुई थी?
बात का तब तो ऐसी वार्ता थी कि पहले तो मतलब ऐसी थोड़े पैसा ऐसा कि तो मतलब ज़्यादा सौ पाँच सौ की बात है और ऐसे रिश्ता जुड़ी हो तो। और यहाँ बाराती है बैलगाड़ी से आई थी।
अच्छा अच्छा, बैलगाड़ी से बारात आई थी।
हाँ हाँ।
हम्म।
और तब इतनी रुकवे की सुविधा नहीं थी कि हमारे यहाँ जो पहले ये गल्ला कटा तो बाकी गठूरी डली थी, वहाँ पे लोग रुकाई थी बारात। हाँ और हाँ और और रात में एक आधा आदमी को तो पीछे ने खा लो तो।
यही तो, यही तो पूछना चाह रहे हैं, हमें भी बड़ा आनंद आता है इस तरीके। हम्म। बिच्छी ने खा लो तो फिर उसका इलाज किसने किया था, कहाँ से करा?
हाँ। इलाज तो झाड़ा फूकी होती, उतारा उतरी झाड़ा फूकी गांव में लोग करते थे।
फिर जिनको बिच्छू ने काटा होगा तो वो लोग तो बड़ा कह रहे होंगे।
हाँ वे तो है।
हम्म। तो जिन लोगों को बिच्छू ने काटा होगा तो बेचारे वो तो बड़ा परेशान हो गए होंगे।
हाँ हाँ वे तो परेशान हो गए कहा जब झाड़ फूक से भाई हाल ठीक कर देते, मतलब उतार देते भी। बिच्छू का जहर है, लोग भगत ही से उतार देते।
तो ये किस सन की बात है, जरा एक बार फिर हमारे दर्शकों को बताइएगा।
अट्ठावन।
उन्नीस सौ अट्ठावन में शादी हुई थी।
हम्म।
उन्नीस सौ अट्ठावन में शादी हुई थी माननीय mulayam singh जी की, और उसी विषय में हम आए हैं चर्चा करने के लिए कि किस तरीके से क्या हुआ है। और
नहीं तो बटाम तो मतलब ऐसा कोई नहीं आता कि हम और कोई नहीं, दो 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 जने थे, एक चाचा मेरे लड़का थे और हम थे, तो दोनों जने के लिए गुद्दी के पत्ता वहाँ में आए थे धन बाबा
गुधी, गुधी क्या होता?
गले गले।
अच्छा अच्छा।
हाँ।
तो काहे में आए थे वो?
बे धन बाबा, धन बाबा नहीं आते में
अच्छा।
कपड़ा वपड़ा आते हैं।
हम्म, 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 हम्म।
तो हम दो जन भाई थे, दोनों के लिए आए।
युवा तुर्क टीपू यादव, akhilesh yadav के नाम से प्रसिद्ध आज जो समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष हैं akhilesh yadav जी, वो कभी इस गांव की पगडंडियों पर खेला करते थे, गुल्ली डंडा खेला करते थे, कबड्डी खेला करते थे। यानी अपनी उम्र के जो बचपन के दिन थे वो उन्होंने इसी गांव में गुजारे हैं। तो आपको उस गांव की भी सैर कराते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कैसा था akhilesh yadav का वो दौर जब वो यहाँ कभी-कभी आया करते थे। हालांकि वो बहुत ज़्यादा नहीं गए, उनके मामा से जानिए कब कब आए akhilesh yadav.
कि आप पूर्व सीएम अखिलेश जी के मामा हैं, तो उनके जीवन पर कुछ प्रकाश डालेंगे कि अखिलेश जी बचपन में किस तरीके से कैसे थे और किस तरीके से इतनी बड़ी ऊंचाई बुलंदी पर पहुंचे, प्रदेश के मुख्यमंत्री यहाँ तक के बन गए, उस, उस चीज़ के विषय में हमारे दर्शकों को बताएं।
मतलब है जी और से नेताजी है और एक ही संतान है। हमारी बहन जी के एक ही संतान भाई है और कोई संतान नहीं है और सौ बीस साल बाद पैदा हुआ है जी अखिलेश जी। तो ये उस छोटे ही से पढ़वे अड़वे के बैठा दे और वो हिसाब से है। तो बिने ने कछु उसी और आते ही दौड़ा के मर जो गई थी बहन जी को। हम्म, तो अकेले अखिलेश ही है और जे है छः जुलाई इकहत्तर को है जन्म,
6 जुलाई 71 का उनका जन्म है।
इकहत्तर। हाँ हाँ,
तो उनका जन्म जो है सैफई में हुआ था कि आपके यहाँ?
सैफई।
उनकी शादी आपके ही द्वारा की गई होगी बातचीत, तो किस तरीके से ये हुआ पूरा रिश्ता?
नहीं, मेरे द्वारा बातचीत नहीं करी उन्होंने, खुद भी स्कूल में लड़की पढ़ाती और जे कर्नल थे उनके ससुर साहब।
और हम्म, हम्म,
तो mulayam singh की इच्छा थी कि बिना के नहीं लालू की लड़की के साथ शादी करेंगे।
हम्म,
तो इन्होंने को जब ऐसी बात सुनी तो वे कुछ चुप रह गए।
हम्म।
फिर यहाँ से इनसे शादी हुई।
तो उनकी शादी की कुछ यादगार बातें कुछ बताएं हमको।
शादी की यादगार का हम लोग गए वहाँ, शादी को बहुत बड़ो प्रोग्राम है तो के दस पाँच पंडालें लगी थी खाना पीना के लिए, बहुत बात व्यवस्था और यहीं सैफई शादी हुई।
तो ये थी mulayam singh yadav से जुड़ी हुई वो याद जिसको बहुत कम लोगों ने जाना है। आज mulayam singh yadav जी हमारे बीच में नहीं हैं, एक भारी राजनीतिक शून्य बन गया है और उस शून्य को भर पाना बहुत मुश्किल है। हम उनको तहे दिल से श्रद्धांजलि देते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि ईश्वर उन्हें अपने चरणों में स्थान दे।